नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel fair and care tips में। दोस्तों, गिगी हदीद चेहरे के पिंपल्स को हटाने के लिए क्या यूज करती हैं, इसके सीक्रेट के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अमेरिकी सुपर मॉडल गिगी हदीद ने कुछ महीने पहले एक बच्चे को जन्म दिया है। प्रेगनेंसी के दौरान भी मॉडल सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती थीं। इस महीने वह वोग मैगजीन की कवर गर्ल थी। इसके साथ उन्होंने अपने स्किन केयर और BeautyTips शेयर किए हैं। गिगी ने बताया कि जब वह प्रेग्नेंट थी तब उन्होंने नेचुरल प्रोडक्ट की तरफ स्विच किया। सर्दियों में मॉडल अपनी त्वचा पर ड्राइनेस से बचने के लिए मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करती हैं। मॉडल ने कहा, ज़्यादातर लोगों को लगता है मैं सिर्फ लग्जरी और महंगे प्रोडक्ट्स लगाती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं अपने चेहरे पर अच्छे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करती हूँ। उन्होंने बताया कि उन्हें कोई स्किन प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन फैशन वीक के दौरान पूरा दिन मेकअप लगाने से उनकी स्किन पर प्रभाव पड़ता था, क्योंकि उस समय एक साथ कई लड़कियों को एक ब्रश से मेकअप किया जाता था, जिस कारण एक ब्रश कई चेहरे को छूता है। इसकी वजह से उनकी ठोड़ी और नाक पर धब्बे पड़ जाते थे। मॉडल ने बताया कि उन्हें अपना लुक खुद क्रिएट करना पसंद है। गिगी ने यह भी बताया कि डार्क स्पॉट्स को सुखाने के लिए टूथपेस्ट का इस्तेमाल करती थी। ये टिप उन्हें अपनी मां से मिला है। उन्होंने बताया कि वे अपने भौं पर लिप बाम लगाती हैं कि भौहें के ऊपर पेंसिल या कोई प्रोडक्ट आसानी से चले। प्रेगनेंसी के दौरान गिगी के स्किन में पिगमेंटेशन हुई, जिसकी वजह से आंखों के नीचे काले काले धब्बे हो गए थे। उन्होंने बताया कि प्रेगनेंसी के दौरान ये नेचुरल है, कुछ दिन बाद ठीक हो जाता है। मैं यह बात जानती थी। मेकअप के बारे में उन्होंने बताया कि वो अपने चेहरे पर हल्का सा प्राइमर और फाउंडेशन लगाती हैं, इसे अपने हाथों से मिलाती हैं ताकि यह चेहरे में आसानी से मिल जाए। इसके बाद आंखों के नीचे कंसीलर लगाती हैं, फिर भौं को पेंसिल की मदद से बढ़ाती हैं। चेहरे पर हल्का पाउडर लगाती हैं ताकि मेकअप अच्छी तरह से सेट हो जाए। इसके ऊपर काउंटरिंग पाउडर और नाक पर हाइलाइटर का इस्तेमाल करती हैं। आंखों में मस्करा लगाती हैं और आई शेडो को सैलेज से कर्ल करती हैं। इसके बाद गालों पर ब्लशर लगाती हैं। इसके बाद लिपस्टिक का एक कोट लगाती हैं। गिगी ने यह भी बताया कि बच्चे का ध्यान रखने की वजह से कभी-कभी बिना मेकअप लगाए एक हफ्ता बीत जाता है। उनका मानना है कि माताओं को भी खुद का देखभाल करना बहुत ज़रूरी होता है।